Hello friends, welcome to my channel Swapan Kumar. Friends, आज हम डिस्कस करेंगे, मैंने एक blog इम्प्लीमेंटेशंस किए थे और ये हमारे कस्टमर के थे और इसको मतलब सिक्स मंथ पहले जब मैंने स्टार्ट किया था तो कुछ चैलेंजिंग आए, कुछ चैलेंज आए जिसको मैंने उसको सही तरीके से इम्प्लीमेंट करते हुए और फिर मैंने देखा कि फोर टू फाइव मंथ्स में traffic बिल्कुल इंक्रीज हुए। I believe नहीं करेंगे, इसकी जो मतलब कि traffic थे आ, साइट पे वो करीब थे फोर्टी टू फिफ्टी अराउंड आते थे, यानी कि पूरे वेबसाइट से। और ये चीज़ें इम्प्रूव करने में मैंने क्या-क्या चीज़ों को चैलेंज आए, क्या-क्या प्रॉब्लम आए, कैसे कैसे उसको मैंने फेस किया और मैंने traffic को कैसे इंक्रीज़ किया, आज हम इसी बारे में यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप लास्ट तक ये मेरा वीडियो आप देखिए और मेरे जो भी नए यूजर्स आते हैं वो डेफिनेटली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, कमेंट करें, लाइक करें, शेयर भी कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करना तो आप शेयर कर सकते हो, राइट। तो लेट स्टार्ट कि हमने क्या क्या किया। ये फ्रेंड साइट है मोक्षा मंत्रा डॉट कॉम। तो ये एक्चुअल में रिलेटेड है life and wellness and health आप कर सकते हो, इससे रिलेटेड है। तो जब मैंने इसको स्टार्ट किया तो इसकी प्रॉब्लम क्या थी सबसे बड़ी कि साइट लोड नहीं होते थे टाइम पे। देखो सबसे बड़ा प्रॉब्लम कहाँ पे, यहीं पे आती है। अगर आपको मैं कहूँ कि ये साइट आपको मिला, कोई भी वेबसाइट आप ओपन करते हो मोबाइल पे या डेस्कटॉप पे, और अगर वो लग रहा है कि बिल्कुल चला जा रहा है चला जा रहा है और वो ओपन ही नहीं हो रहा है तो आप स्किप कर जाओगे, सबसे बड़ी बात है। तो फ्रेंड सबसे बड़ा चैलेंज यहीं पे आपको करना है, क्योंकि जब आप ये चीज़ें देखते हो तो सबसे पहले आप चेक करो साइट की स्पीड कितनी है। तो मैं यहाँ पे देखता हूँ चेक साइट स्पीड, आपके सामने मैं यहाँ पे चेक करता हूँ और ये क्या पेज स्पीड इनसाइट्स, ये मेरी साइट है मोक्ष मंत्रा डॉट कॉम और इसको मैंने यहाँ पे डाला और एनालाइज की, ठीक है। ये एनालाइज तब तक चल रहा है। फ्रेंड्स आप ध्यान रखो, सबसे पहले क्या देखना है कि साइट में आपकी स्पीड है या नहीं है। साइट ही ओपन नहीं होंगे तो आप रिजल्ट्स ला के क्या करोगे, कोई भी नहीं आना है। तो यहीं पे सबसे बड़ा बात है कि आपको इसको कॉन्सेंट्रेट करना है। जब तक ये साइट स्पीड की चल रही है यहाँ पे प्रोसेस, देखो कितने आते हैं डायग्नोस, आप ये देख सकते हो 83 है मोबाइल की एंड डेस्कटॉप 99। तो फ्रेंड्स सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, अगर आपकी साइट की स्पीड सही है, साइट अगर प्रॉपर ओपन हो रहे हैं, वो कीवर्ड डाल के जो कीवर्ड आप सर्च कर रहे हो, तो आप यकीन मानो आपको परफेक्ट रिजल्ट्स का आपने 50% आपने इन चीज़ों को सही कर लिया है, ठीक है। अब इसके आगे जितने भी इसके ये होते हैं, पेज क्रॉल करो या क्रॉल एरर करो, 404 कह लो, ये सब आपको यहाँ पे चेक करना होगा। तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि हमें ऑन पेज यानी कि Technical SEO को सही तरीके से इम्प्लीमेंटेशन करना है। फ्रेंड्स, मैं टूल यूज़ करता हूँ और आप भी यूज़ कर सकते हो। उबेर सजेस्ट करके एक टूल है, आप इसे बाई भी कर लोगे तो ट्वेल्व डॉलर में अच्छा खासा आपको रिजल्ट्स मिलने जा रहा है यहाँ पे, राइट। तो मैं इसी को यूज़ करता हूँ, उबेर सजेस्ट को। और आप देख सकते हो ये मेरी ऑडिटिंग रिपोर्ट है मोक्षा मंत्रा की। जब मैंने इसकी पूरी ऑडिटिंग की तो आप देख रहे हो on page SEO score 89, organic monthly traffic monthly traffic friends 7432, organic keywords आप देख लो, backlinks 8000 से ज़्यादा है। तो अब यहाँ पे सबसे बड़ी चीज़ है कि जब आप इसकी ऑडिटिंग करोगे तो आपको ऑडिटिंग रिपोर्ट आपको आएगी और इस तरीके से आप यहाँ से इसको साइट ऑडिट के रिपोर्ट को आप यहाँ पे ये आ गई रिपोर्ट। तो मैं आपको रिपोर्ट दिखाता हूँ ये रिपोर्ट कैसे दिखती है। ये डाउनलोड में फ्रेंड्स ये देखो, ये सारे आ जाएंगे आपके पास इस तरीके से। ब्रोकन लिंक्स हैं, लोड या लॉन्ग लोड टाइम, कितने पेजेस लॉन्ग लोड टाइम एक एक करके देखते हैं। ब्रोकन लिंक्स आपको ध्यान रखना है, ब्रोकन लिंक्स वो तो मैंने सब सही कर दिया, कुछ मिलते हैं तो वो मैं सही करता रहता हूँ। जहाँ ब्रोकन लिंक्स मिलेंगे उसको सही करना है, एक भी एरर को मिस नहीं करना है। ओके, लॉन्ग लोड टाइम, अब इस इतने पेजेस पे मुझे मतलब कि ज़्यादा लोडिंग ले रही है तो इसको मैं सही करूँगा। इमेज में प्रॉब्लम होंगे, सी एस एस में इशू होगी या किसी और प्रॉब्लम होगी, उसको हमें सही करना पड़ेगा। ये मैं सही करूँगा, इसको फिक्स कर दोगे तो ये सब भी रैंक में कहीं ना कहीं दिखने लगेंगी। तो ये सब जो Technical इश्यूज हैं इनको सही करना बहुत ज़रूरी है। हेडिंग टैग्स हो गए, मेटा डिस्क्रिप्शन हो गए, रिस्पॉन्स कोड यानी कि 404 होंगे तो उसको सही करना, SEO friendly U R Ls keyword check, मतलब ये सब चीज़ें बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं। अगर आप इसको इम्प्लीमेंट सही तरीके से कर दोगे तो आपको वो एरर फ्री साइट हो जाती है और फिर आपका एक जो चैलेंजिंग होती है टेक्निकल की वो ख़त्म हो जाएगी। फ्रेंड, जब आप ये चीज़ें कर लेते हो, फिक्स कर लेते हो सारे डेटा, तब आती है कि साइट की स्ट्रक्चर सही है या नहीं है। जैसे मैं कहूँ कि आपका यू आर एल कैसा बन रहा है, तो जैसे मैं कहूँ डिप्रेशन एक ग्लोबल फिजिकल है mental killer, depression physical mental killer, तो आपको कुछ अपने सर्च फ्रेंडली जो लोग सर्च करते हैं जिस तरीके से, उस तरीके के यू आर एल बनाने से आपको बेनिफिट्स देता है सर्च इंजन। ओके, तो मैंने उसके अकॉर्डिंग इन्होंने किया। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट होती है कंटेंट। अगर आप कंटेंट पे आते हो तो क्या लिखा हुआ कंटेंट के अंदर, सबसे बड़ी चीज़ है। तो फ्रेंड्स आपको कंटेंट को भी बहुत तरीके से लिखना है। क्या होती है आपको हर जगह आज के डेट में ई ई ए टी कॉन्सेप्ट जो चल रहे हैं इसको आप ज़रूर स्टडी करो। ई ए टी कॉन्सेप्ट अच्छी कॉन्सेप्ट है जो आपको कंटेंट इम्प्लीमेंटेशन में हेल्प करता है। तो आपको इन चीज़ों को यहाँ पे ध्यान रखना होगा कि कैसे ये चीज़ें वर्क करती है। ओके, उसके बाद आप देखते जाओ जब कंटेंट आप सही कर लेते हो, ओके, फिर उसके बाद कंटेंट के बाद आती है मेटा टैग ऑप्टिमाइजेशन, जिसको हम लोग कहते हैं टाइटल मेटा डिस्क्रिप्शंस। तो फ्रेंड्स आपको अपना डिस्क्रिप्शंस, आपको मेटा टाइटल, ये सब आपको ध्यान में रखना है कि सही तरीके से उस पेज के लिए इम्प्लीमेंटेशन हुए हैं या नहीं, और क्या कीवर्ड आप प्रमोट करना चाहते हो। डिप्रेशन, जैसे मैंने इसमें डिप्रेशन में क्या कीवर्ड प्रमोट करना चाहते हो, तो इसको आपको ध्यान में रखना है। डिप्रेशन से रिलेटेड आपको कीवर्ड्स आपको सर्च करने होंगे, आपके पास टूल्स है, अब यूबर सजेस्ट है तो ये कीवर्ड सजेशंस भी देते हैं, तो आप उसके अकॉर्डिंग अपने कीवर्ड्स को निकालो जो हाईली ट्रैफिक कीवर्ड है। सबसे पहले आप कॉन्सेंट्रेट करो लॉन्ग टेल कीवर्ड्स पे। लॉन्ग टेल कीवर्ड्स को अगर आपने पकड़ बना ली, यानी कि गूगल में शो होने लगी रैंकिंग, तो ये छोटे छोटे कीवर्ड से ऑटोमेटिकली धीरे धीरे वो आते जाएंगे रैंक के अंदर, ठीक है। यह सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, जब ये चीज़ें हो जाएगी आपकी, राइट, उसके बाद आपको देखना है सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ इसमें कि जब ये चीज़ें होती है, बहुत सारे ऐसी प्रॉब्लम आती है कि आपकी पेजेस तो बन गए, आपने पेजेस बना लिए, काफ़ी बड़ी पेज बनी है ये चीज़ें, ओके। अब आप देख लो किस तरीके से इंटरनल लिंकिंग की हुई है कि मतलब ये यूजर्स आए अगर डिप्रेशन से सर्च कर रहा हो तो उससे भी रिलेटेड जो भी सर्च उसको लगता है कि यहाँ से उसे मिल जाती है तो उसको यहाँ पे रोक के रखना है। अब आप सोचिए इसमें करीब करीब पाँच हज़ार वर्ड्स के कंटेंट लगे पड़े हैं। तो कहने का पर्पज़ ये है कि आप अपने कंटेंट को जितना इंगेज रखोगे, मतलब कि आप एक्सपीरियंस तो क्या डिप्रेशन से सही में ये इश्यूज होते हैं, क्या प्रॉस कॉन्स हैं, क्यों लोगों को डिप्रेशन होते हैं, डिप्रेशन को कैसे हम बाहर निकल सकते हैं, तो मतलब इन सब पॉइंट्स को आप अपने कॉम्पिटिटर साइट से निकालो, एक स्ट्रक्चर बनाओ और फिर उसके अकॉर्डिंग अपने कंटेंट रेडी करो, तो आपको हेल्प मिलेगा एक तो रैंकिंग में, फर्स्ट थिंग। और दूसरी थिंग मिलेगी कि आपको जब यूजर सर्च करके आपकी इस पेज पे आता है तो उस पेज में उसे क्या क्या इंपॉर्टेंस मिलती है, क्या उसे वो इन्फॉर्मेशन मिल रहा है जो वो सर्च कर रहा है, ये बहुत बड़ी चीज़ होती है। और कितने टाइम आप यूजर्स को इस पर्टिकुलर पेज पे रोक सकते हो। अगर आपने, मैंने कहा ना कि तीन मिनट भी रोक दी ना, और अगर आपने मान लो कि पचास लोग भी क्लिक कर दिए आपके बारे में, तो आपकी रैंक ऑटोमेटिकली धीरे धीरे आने लगे। गूगल को लगता है कि कुछ ना कुछ इस साइट में बात है, कुछ ना कुछ इंगेजिंग कंटेंट है जो यूजर सर्च कर रहे हैं, और यूजर्स यहाँ पे आके रुकते हैं, देखते हैं कंटेंट कैसी है। ये बहुत बड़ा मायने है, ये बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट है इस पेज की, इस साइट की। ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। अगर आपका सक्सेस नहीं होता है, आपको लगता है कि डिप्रेशन की पेज आप एनालिटिक्स चेक करते हो और लगता है कि अरे यार ये क्या हो रहा है, बाउंस रेट काफ़ी ज़्यादा लोग आ रहे हैं और चले जा रहे हैं, तो आप समझ लेना पेजेज में प्रॉब्लम है। आपको अपनी कंटेंट पे वर्क करना है, आपको पेज स्पीड पे वर्क करना है, इन सबों पे वर्क करना है। बैक लिंकिंग की मैं तो बात ही नहीं कर रहा हूँ अभी, बैक लिंकिंग तो अभी करना ही नहीं है।
अभी बैकलिंक आप भूल जाओ, बस इसका ध्यान रखो कि कैसे इन चीज़ों को आप कंट्रोल कर सकते हो। आप जितना कंट्रोल करोगे उतना बेटर आपको रिजल्ट्स मिलेगा, राइट। तो फ्रेंड्स इसका ध्यान आपको रखना है। अगर आपने इतनी चीज़ों पे पकड़ बनानी, यानी कि मैंने आपको बोला था फिफ्टी परसेंट अपने पेज स्पीड से, और आप मान के चलो twenty eight to twenty nine percent, यानी आप मान लो ना अस्सी परसेंट जो हो गए, ये हमारा कंट्रोल कर जाता है, ये चीज़ है कंटेंट, ठीक है। इसके बाद फ्रेंड्स अब मैं आपको यहाँ पे लेके आता हूँ। अब देख लो मंथली ट्रैफिक ऑर्गेनिक कितनी आ रही है। ऑर्गेनिक कीवर्ड देखो फ्रेंड्स, कस्टमर ने मुझे कितने कीवर्ड्स दिए होंगे, मुश्किल से सेवेंटी टू एट्टी। आज देख लो कितने कीवर्ड्स आ रहे हैं, sixteen thousand four seventy five backlinks. Friends backlinks क्या है? backlinks से एक सपोर्ट कर सकते हो आप आ, किसी साइट के लिए। अब जैसे मैं कहूँ कि यार मैंने डिप्रेशन के बारे में यहाँ तो लिखा, राइट। अब डिप्रेशन से और लोग भी क्या सर्च करते हैं वो तो मैंने पूरी यहाँ पे लिखी है, काफ़ी रिसर्च के बाद दस दिन बारह दिन का रिसर्च है, इसमें सारा कुछ मैंने लगाया उस तरीके से जो लोग सर्च करते हैं। अब सबसे बड़ी चीज़ें आती है कि backlinks क्यों बनाया जाए इस पेज के लिए। तो फ्रेंड्स एक गूगल की पॉलिसी है कि विदाउट backlinks मैक्सिमम चीज़ों में हम रैंक नहीं कर सकते, कितना भी कंटेंट आपका बहुत अच्छा हो जाए। हो सकता हो फ्यूचर में जब मोक्षा मंत्रा एक ब्रांड बन जाए तो हो सकता हो कि जब भी मैं कोई ऐसा आर्टिकल पोस्ट करूं और उससे वो क्या हो सकता है उस पर्टिकुलर कीवर्ड्स को ब्रेक कर दे विदाउट backlinks. ये तब होता है फ्रेंड्स जब आपकी एक ऑथोरिटी बन जाती है मार्केट में, गूगल के अंदर। गूगल को लगता है कि ये जो कुछ भी पब्लिश करेगा उससे आपको बेटर रिजल्ट्स मिलेंगे। तो इसको ध्यान में रखना है, इसको मिस नहीं करना है। इस पॉइंट को जो मैं बोल रहा हूँ फ्रेंड्स उसको आप ध्यान से सुनते जाना, एक एक पॉइंट्स को फॉलो करना है। एक भी पॉइंट मिस होगी बिल्कुल आप कुछ ना कुछ खो दोगे उसमें, रैंक लाने में, पोजीशंस लाने में खो दोगे। उसको बना के रखना है बिल्कुल। आपको मैंने बोला पेज स्पीड कंट्रोल रखो, साइट स्पीड का कंट्रोल रखो। उसके बाद फ्रेंड्स आप अपना ये कंटेंट और meta tags on page every activity आपको कंट्रोल में रखना है। इंटरनल लिंक्स कहाँ लगते हैं वहाँ देखो, अगर लगता है तो वो आप ऐड कर सकते हो। तो अब कुछ अगर आपके साइट पे मिल रहा है तो यूजर्स क्यों जाएगी दूसरे वेबसाइट पे। और यही तो है आज की जनरेशन्स में कि आज की अगर आपने कंटेंट को तरीके से पुश कर दिया तो आपको बेटर रिजल्ट्स मिलेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। और मैं आपको कहता हूँ कि आप सिर्फ बैकलिंक क्रिएट करना है फ्रेंड्स, तो मैं आपको एक सजेस्ट करूँगा ब्रांडिंग पे ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट करो। कीवर्ड्स की जो प्रमोशंस करते हैं वो दो से तीन परसेंट रखनी है, रेस्ट आप ब्रांडिंग पे लगाओ। अब आप देखोगे ब्रांडिंग कैसे है, तो मैं जाता हूँ यहाँ पे, ओके, ये है backlinks हमारे साइट्स की।
ये आप देख लो फ्रेंड्स, विकीपीडिया इस तरीके से है, कंटेंट है। फ्रेंड्स ये लिंक बनाया था mindfulness meditation in daily life, control C किया और फिर मैं यहाँ पे आता हूँ और एवरीडे लाइफ मैं देखता हूँ मुख्य मंत्र दिखते हैं, मतलब बहुत ही, अब देख सकते हो फ्रेंड्स ट्रैफिक कितनी ज़्यादा है। मोक्ष मंत्रा भी देखना है, इसमें दिखती है या नहीं विकीपीडिया। ये देखो फ्रेंड्स आगे ना पोजीशंस पे फ्रेंड्स क्या किया होगा मैंने, मैंने कुछ लिंक्स विकीपीडिया से कनेक्ट किए हैं, कुछ लिंक्स मैंने टॉप ऑथोरिटी साइट्स जहाँ पे लगता है कि इंगेजिंग चीज़ें मैं लिख सकता हूँ उसके अकॉर्डिंग, तो वहाँ से मैंने कुछ लिंक्स लिए हैं। और आई थिंक मैंने दस बारह लिंक्स बनाए हैं इस पर, इससे ज़्यादा मैंने बनाए नहीं है। अब आप देख सकते हो कि रिजल्ट्स आपके सामने हैं। तो कहने का मतलब है लिंक्स वहीं बनाओ जहाँ पे, ऐसे नहीं कि मैं फोरम्स में बनाता जा रहा हूँ, प्रोफाइल्स बनाते जा रहा हूँ, या मैं कहूँ कि गेस्ट पोस्ट में करते जा रहा हूँ, सौ साइटों में कर दी टारगेट, इस तरीके से ब्लाइंडलेस, मतलब कि ब्लाइंडली वर्क बिल्कुल इसमें नहीं चलेगा, कोई भी प्रोजेक्ट्स में नहीं चलेगा ब्लाइंडली वर्क। उतना वर्क करो जितनी इंपॉर्टेंट है। और फ्रेंड्स अपने जो ब्लॉग्स है ना उसकी सोशल अकाउंट्स बना लो तीन से चार में, इंस्टाग्राम, फेसबुक, देन इंस्टाग्राम हो गए, फेसबुक हो गए, उसके बाद लिंक्डइन अगर आप यूज करना चाहते हो तो, उसके बाद आप अपना फेसबुक, इंस्टाग्राम हो गए, यूट्यूब में अगर आप बना सकते हो चैनल तो वो बना लो, क्योंकि एक विजुअल रिप्रेजेंटेशंस भी बहुत ज़रूरी है। और फ्रेंड्स इन चीज़ों में बनाकर आप अपने पोस्ट को हमेशा शेयर करो। ये रिजल्ट्स आपको ना दो महीने तीन महीने में नहीं दिखेगी। आपको लगता है दो यूजर्स आते तो आने दो, ठीक है ना, दो यूजर्स तो आ रहे हैं, नहीं करते वहाँ पे इम्प्लीमेंटेशन नहीं आती यूजर्स, सीधी सी बात है। तो ये करते जाओ, ये करते जाओ, पोस्ट करते जाओ, डेली वीकली जो भी शेड्यूल्स बना के करना है उसे करते जाओ, कुछ नया चीज़ें लगो, कुछ कोट्स ऐड करो, तो मतलब अपने आप इंटरेक्ट होंगे यूजर्स वहाँ पे, और जैसे जैसे इंटरेक्ट होंगे आपकी वो चीज़ें की बढ़ती चली जाएगी, फॉलोअर्स जिससे लाइक्स जो भी बढ़ने हैं। सिक्स मंथ बाद आप देख सकते हो रिजल्ट्स उसका कहीं ना कहीं आपको अच्छा अपॉर्चुनिटी मिलने लगेगा। कोई भी सोशल मीडिया चैनल बहुत तेज़ी से ग्रो करती है कब, जब आप उसके पीछे पूरी मेहनत करते हो, राइट। तो ये भी एक तरीका होता है कि आपके साइट में ट्रैफिक देने का, और 40% टू 50% ट्रैफिक आप सोशल मीडिया से जनरेट कर सकते हो। ओके, तो ये ध्यान में रखना। आपके पास अगर बजट है तो आप फेसबुक में कैंपेन भी चला सकते हो, सौ रुपये पर डे का लगा दो तो डेफिनेटली अच्छे खासे यूजर्स आ जाते हैं। बट आपको कैंपेनिंग में ध्यान रखना है कि क्या वो चीज़ें सही यूजर्स के पास पहुंच रही है या नहीं, जो यूजर सर्च कर रहा है वो पहुंच रही है या नहीं, ये सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो इन सब चीज़ों का आपको ध्यान रखना है तो आपका प्रमोशंस बेटर होंगे, राइट। अभी आप देख सकते हैं उबर सजेस्ट का मैंने आपको ये चीज़ दिखा दी backlinks वगैरह की। देन नेक्स्ट हमारी जो आती है, मैं वापस डैशबोर्ड पे आ जाता हूँ।
sorry SEO audit, okay, ये है ऑर्गेनिक कीवर्ड। तो lots of the keywords show होते हैं। मैं आपको एक चीज़ दिखा दूँ यहाँ पे, ये मैंने वेब मास्टर ओपन कर रखी है फ्रेंड्स, आप देख सकते हो डेली के यूजर्स हैं 283, 285 इस तरीके से हैं। फिर मैं कहना चाहूँगा यहाँ पे कि आप ना अपडेट, गूगल की जो एल्गोरिदम अपडेट आती हैं उसको ध्यान में रखना है। ऐसा देखिए ये अपडेट आज की डेट में क्या हो रहा है, दो महीने एक महीने में कभी भी कुछ भी आ जाती है और कभी ना कभी आपको रैंक स्लैब कर गई, तो ये चीज़ें होनी नहीं चाहिए। रैंक स्लैब का मतलब है यानी कि आपने कोई टेक्निक्स गलत किया है प्रमोशन में तो वो गलत काम ही नहीं करने हैं, तो आप वो चीज़ों से बच जाओगे। इसका हमेशा ध्यान रखना, गलत काम नहीं करने हैं। इससे अच्छा ना करो, backlinks ना बनाओ, कंटेंट पे ध्यान रखो, अपने जो ब्लॉगिंग करते हो उस पर ध्यान रखो। कितना ज़्यादा पावरफुल कंटेंट यूज़ करोगे उतना बेटर रिजल्ट्स आपके रहेंगे। हो सकता है कि यही जो एक ये जो हमारे यू आर एल है डिप्रेशन जो मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ, यही हो सकता है कि ये बेटर रिजल्ट दे, यही हो सकता है पाँच हज़ार की ट्रैफिक इंडिविजुअली दे दे, राइट। तो ये ध्यान रखना है कौन सा पेज कब ज़्यादा जा कर के ये चीज़ें ट्रेंड कर जाएगी कोई नहीं जानता। जैसे सोशल में हम ट्रेंड कर जाते हैं, तो इसको ध्यान में रखना है, आपको ट्रैफिक लाने में बहुत हेल्प करेगा। और थोड़ा patience, patience is a key for the success. Success तभी आपको मिलेगी जब आप पेशेंस रखोगे। पेशेंस रखोगे आपका SEO बहुत अच्छा जाएगा। फ्रेंड कोई कस्टमर नहीं चाहता है कि investment more and more in the campaigning में करे कि मैं चला रहा हूँ, ऐड चला रहा हूँ, एडवर्ड्स कर रहा हूँ, गूगल ऐड चला रहा हूँ, इंस्टाग्राम में ऐड चला दिए, फेसबुक में चला दिए, तो क्यों चलाना। आपको SEO एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिलता है जहाँ पे आप फ्री में अपने ट्रैफिक को जनरेट कर सकते हो, कोई पैसे लगाने की जरूरत नहीं। Concentrate on focus on the खाली कंटेंट के अंदर रखने हैं बस, इससे ज़्यादा कोई ज़्यादा वर्क नहीं करने साइट में। जितना आप हो सकता है कोशिश ये भी करो कि विजुअल जो रिप्रेजेंटेशन इन्फोग्राफिक्स उसको यूज़ करो, साइट में लाओ कॉन्सेप्ट्स को, बिल्कुल इमेज क्रिएट करो अपने जितने कॉपी पेन से जितना ज़्यादा यानी कि आप स्केचिंग करोगे कि किस तरीके से फ्लो चलना है उसको ध्यान में रखे करो, पिंटरेस्ट में यूज करो। रिजल्ट्स तो यही सबसे हैं। जब बिलियंस ऑफ द ट्रैफिक से वहाँ के सौ ट्रैफिक भी आपको कवर मिल जाए तो आपको एक पेज के लिए, तो आप सोच सकते हो आपकी ट्रैफिक कितनी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी। तो lots of the techniques things जो आपको यूज करने हैं अपने प्रमोशन के अंदर, देखो चाहे वो साइट हो चाहे वो ब्लॉग हो, रिजल्ट्स कब आएंगे? जब आप प्रॉपर तरीके से ऑप्टिमाइज, प्रॉपर तरीके से आप प्रमोट करेंगे तब। ये नहीं कि हमने पता ही नहीं है कि बेस क्या है और आप प्रमोट करते चले जाओगे चीज़ों को, तो नहीं चलना है। फ्रेंड्स keyword research में भी आपको कम से कम पाँच से छः दिन लगाने पड़ेंगे, तब आपके पास एक गोल्डन कीवर्ड्स आएंगे कि किस तरीके से प्रमोट करने हैं। ये ध्यान रखना है, ये सब चीज़ें मायने रखती हैं। जैसे मैं परफॉर्मेंस दिखाता हूँ अभी, जैसे ये परफॉर्मेंस आप देख सकते हो इक्कीस हज़ार की सर्चेज है और ये सब सर्चेज में आ रहे हैं, इतने क्लिक्स मिल रहे हैं। तो मतलब कहने का मतलब क्या, जितने अच्छे प्रमोशंस करोगे उतना बेटर आपको एक हज़ार के आसपास कीवर्ड है, कहने का मतलब ये दिखा रहा है। तो आप सोच सकते हो फ्रेंड्स कितना ज़्यादा आपके पास टेक्निक्स टिप्स है, क्या नहीं कर सकते। सबसे अच्छी चीज़ होती है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। मैं आज भी कहता हूँ SEO is the best platform in the digital market. मैं मानता हूँ पेड कैंपेनिंग से आप एकदम इंस्टेंटली आप बूस्ट कर सकते हो, everything you can boost, but जो मैं कहूँ कि प्रैक्टिकली विदाउट इन्वेस्टमेंट आपको बेटर रिजल्ट इससे अच्छा कुछ भी नहीं दे सकता, वो है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। आप देख सकते हो ऑर्गेनिक मंथली टाइप, अब ये वेरिएंट्स बढ़ते जाएंगे और एक ये कभी मतलब कि गलत नहीं होते हैं ये चीज़ें। मैं अभी भी कहूँगा कि इन चीज़ों का इम्प्लीमेंटेशन सही तरीके से आपने कर दी ना, आपको बेस्ट एंड बेस्ट रिजल्ट्स मिलेंगे। तो आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है। जो चीज़ें मैंने आपको कीज बताएं इस पर आप कॉन्सेंट्रेट करो, रैंक ऑटोमेटिकली इम्प्रूव होंगे। ओके फ्रेंड्स, तो आपको ध्यान रखना है इन पॉइंट्स को और आप अपने साइट के लिए इम्प्लीमेंट करो। कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट्स करो, ठीक है। जो जो लोग आप नए यूजर्स जो भी आते हैं मेरे चैनल्स पे, डेफिनेटली मैं चाहूँगा कि वो सब्सक्राइब करें मेरे चैनल्स को। मैं हमेरा हमेशा टारगेट यही है कि मैं कुछ नया लेकर आऊँ, कुछ नया इम्प्लीमेंटेशन जिससे आप तक वो चीज़ें पहुँच सके। तो आपको सीखना है, आपको इम्प्लीमेंट करने हैं। तो फ्रेंड्स इसी के साथ आप अपना इम्प्लीमेंटेशन करो, कोई प्रॉब्लम्स आती है तो आप डेफिनेटली मेरे को कमेंट्स करें। ओके, तो best for best of luck friends and good luck for all of you. Okay.